Exercise 2.8 question number three. एक परीक्षा में 75 प्रतिशत विद्यार्थी अंग्रेजी में और 80 प्रतिशत विद्यार्थी गणित में पास होते हैं और दोनों विषयों में 15 प्रतिशत विद्यार्थी फेल होते हैं। यदि दोनों विषयों में पास होने वालों की संख्या 350 हो तो दोनों विषयों में कितने प्रतिशत पास हुए और कुल कितने विद्यार्थी थे? क्या कह रहा है? पचहत्तर प्रतिशत विद्यार्थी किसमें हुए? इंग्लिश में और 80 परसेंट मैथ्स में पास होते हैं। दोनों विषयों में फेल कितने होते हैं? पंद्रह प्रतिशत। यदि दोनों विषयों में पास होने वालों की संख्या संख्या में दी गई है 350, तो दोनों विषयों में कितने प्रतिशत पास हुए और कुल कितने विद्यार्थी थे? इसका सॉल्यूशन देखते हैं। माना कुल विद्यार्थी इज इक्वल टू हंड्रेड। अंग्रेजी में फेल विद्यार्थी हमें दिया गया है क्वेश्चन में 75 प्रतिशत विद्यार्थी क्या होते हैं? इंग्लिश में पास होते हैं। तो अगर यदि 75 प्रतिशत हंड्रेड का 75 75 ही होगा। यदि 75 पास होते हैं तो फेल कितने होंगे जो बचे हैं? तो 100 माइनस सेवेंटी फाइव कर देंगे इज इक्वल टू 25। तो फेल कितने हुए? 25। सेम वे गणित में फेल विद्यार्थी जो हमें पास बताए गए हैं वो है 80 प्रतिशत, सौ का अस्सी प्रतिशत अस्सी होगा। तो जो बाकी बचे हुए विद्यार्थी क्या हो जाएंगे? फेल विद्यार्थी। तो गणित में फेल विद्यार्थी is equal to hundred minus eighty is equal to twenty. Next, दो विषयों में फेल विद्यार्थी, दो दो विषयों में मीन्स दोनों विषयों गणित और अंग्रेजी में फेल विद्यार्थी, हमें क्वेश्चन में दिया गया कितने प्रतिशत फेल है? पंद्रह प्रतिशत। केवल अंग्रेजी में फेल विद्यार्थी कितने हैं? अभी हमने फाइंड आउट किया था ट्वेंटी फाइव माइनस फिफ्टीन हो जाएगा तो यह आ जाएगा टेन, केवल जो अंग्रेजी में है। अब केवल गणित में फेल विद्यार्थी तो यह हो जाएगा बीस माइनस पंद्रह, क्योंकि दोनों में कितने दिए गए हैं हमें, दोनों विषयों में फेल पंद्रह, तो दोनों जितना अभी हमारे पास आया उनमें से फिफ्टीन को माइनस कर देंगे तो मैथ्स में कितने फेल आ गए? फाइव और इंग्लिश में टेन। कुल फेल विद्यार्थी, तो कुल फेल कितने हो गए? पंद्रह प्रतिशत हमें यहाँ दिया गया और टेन और फाइव हमने ये निकाला है, टेन इंग्लिश में है, फाइव मैथ्स में है और जो दोनों में दिए गए हैं वो है पंद्रह प्रतिशत। तो तीनों को प्लस करेंगे तो ये आ जाएगा थर्टी। तो यदि थर्टी कुल पास हैं तो बाकी जो बचे हुए टोटल हमने हंड्रेड लिए थे तो कुल पास विद्यार्थी हो जाएगा hundred minus thirty is equal to seventy. तो कुल फेल विद्यार्थी तीस और कुल पास विद्यार्थी सत्तर। ओके, तो सत्तर विद्यार्थी पास हुए तो कुल विद्यार्थी कितने थे? हमने लिए थे हंड्रेड। एक विद्यार्थी पास हुआ तो कुल विद्यार्थी कितने थे? हंड्रेड अपॉन सेवेंटी हो जाएगा। और हमें जो क्वेश्चन में कहा गया है कि दोनों विषयों में पास कितने हुए थे? तीन सौ पचास। तो तीन सौ पचास विद्यार्थी पास हुए तो कुल विद्यार्थी कितने होंगे? Hundred upon seventy as it is रहेगा। मल्टीप्लाई बाय जब हम कम से ज़्यादा लेंगे तो ये हो जाएगा three fifty multiply hundred upon seventy मल्टीप्लाई बाय थ्री फिफ्टी, तो यहाँ पे हो जाएगा zero two zero cancel and seven से सेवन फाइव ज़ा थर्टी फाइव, तो ये हो जाएगा हंड्रेड मल्टीप्लाई बाय फाइव, तो यह आ जाएगा कुल विद्यार्थी hundred multiply by five is equal to five hundred. तो कुल विद्यार्थी कितने थे परीक्षा में जो बैठे थे वो थे फाइव हंड्रेड। हमें दो चीज़ें क्वेश्चन में पूछी गई, कुल विद्यार्थी और कुल कितने प्रतिशत पास हुए। ठीक है, तो हमने कुल विद्यार्थी निकाल लिए, कुल विद्यार्थी पाँच सौ। अब हम निकालेंगे जितने प्रतिशत विद्यार्थी पास हुए। हमें केवल पता है कि नंबर संख्या तीन सौ पचास विद्यार्थी क्या हैं, पास हुए हैं, बट अब हमने इनका प्रतिशत निकालना है। तो हम करेंगे तीन सौ पचास बटे टोटल हमारे पास फाइव हंड्रेड है, multiply by hundred, two zero two two zero cancel, five से फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, जीरो टू जीरो, तो ये आ जाएगा सेवेंटी प्रतिशत। तो कितने प्रतिशत विद्यार्थी पास हुए, सेवेंटी प्रतिशत पास हुए, और टोटल जो थे स्टूडेंट्स वो कितने थे, फाइव हंड्रेड। ये दो चीज़ें हमें पूछी गई थी। तो answer is five hundred and seventy percent.